Target with alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी सम्मानित हिंदी साहित्य अनुरागियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज के इस सेशन में हमारी जो चर्चा होगी वह एलटी पर होगी और एलटी में यानी हिंदी विषय को लेकर के होगी। अगर आप जानते हैं और नहीं जानते हैं तो जानते हैं तो थोड़ा सा और जान लीजिए, नहीं जानते हैं पुनः आप जान लीजिए। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जैसा मैंने यहाँ पर लगाया है, यह प्रयागराज में स्थित है। यहाँ से एक वैकेंसी निकलती है एलटी की, जो बेसिकली हाई स्कूल में पढ़ाने के लिए वह शिक्षक को चुनती है, योग्य शिक्षक को चुनती है, जो जा करके समाज की मुख्यधारा में जो पिछड़े हैं, जो अति पिछड़े हैं, जो कटे हुए हैं, उन सभी लोगों को जोड़ने का एक प्रयास होता है शिक्षा के माध्यम से। तो इन्हीं आयोग के द्वारा, यानी इसी आयोग के द्वारा इसका भर्ती होती है और उसमें आप चुन करके, यानी आप सेलेक्ट हो करके जाते हैं और समाज की सेवा करते हैं, यानी शिक्षा का काम करते हैं, शिक्षा देने का कार्य करते हैं। तो आइए हम इसी पर, आ, मैं आपको, मैं अमरेश भट्ट आपको हिंदी विषय को लेकर के आया हूं और हिंदी विषय के पाठ्यक्रम को हम आपसे चर्चा करेंगे। तो हम क्या करते हैं, आज मैं बहुत केवल और केवल हिंदी पाठ्यक्रम पर मैं चर्चा करता हूं कि आपके सिलेबस में क्या शामिल है, बाकी अन्य चीजों पर अभी हमारी चर्चा आपसे होती रहेगी, यानी हम इस पर भी बात करते रहेंगे। तो हम आज हिंदी पाठ्यक्रम पर, यानी एलटी के हिंदी पाठ्यक्रम पर हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। एलटी के किस पर? हिंदी पाठ्यक्रम पर, ठीक है, हिंदी पाठ्यक्रम पर हम चर्चा करेंगे। आइए चलिए देखते हैं कि यानी हिंदी साहित्य की अवधारणा में, हिंदी व्याकरण की अवधारणा में इसमें क्या-क्या शामिल हैं। देखिए आप गौर से समझते चलिए, इसको हम कुछ मुख्य बिंदुओं में अगर समझ लें तो हमारी यह सबसे महत्वपूर्ण जिज्ञासाओं का शांति होगी, जो हम पूरे सिलेबस को एक रूपों में छोटे से हम सार्ट करके आपको समझाना चाहते हैं कि यह यह आपको पढ़ना है। कैसे होगा, क्या होगा, ये सब बिंदु बाद में होगी। आज हम सिर्फ मुख्य फोकस करते हैं अपने इस पाठ्यक्रम पर करते हैं। तो आज का जो पाठ्यक्रम है हिंदी का, उससे पहला हमारा जो पाठ्यक्रम है, यानी जो सिलेबस में शामिल है, पहले बिंदु के रूप में अगर हम कहें तो मैं लिखूंगा हिंदी साहित्य का इतिहास। किसो? हिंदी साहित्य का इतिहास।
हिंदी साहित्य का इतिहास। पहले हम क्या करेंगे, आपको केवल इन पॉइंटों में चर्चा करेंगे जो आपके सिलेबस में दिया गया है। इसके बाद पुनः जो है हम विस्तारीकरण की प्रक्रिया पर आएँगे। तो एक पॉइंट हिंदी साहित्य का इतिहास है। हिंदी साहित्य के इतिहास में हिंदी की अवधारणा, हिंदी का आगमन कब होता है, कैसे होता है, किन परिस्थितियों में होता है, क्या लिखा जाता है, किसने नामकरण किया, कौन सी ग्रंथ है, तमाम हमारी भिन्न भिन्न मुद्दों पर इसमें चर्चा होती है और हम बात करते हैं। दूसरा अगर पॉइंट आता है तो वह आता है, यानी अब इसके बाद काल का विभाजन होता है हमारा। दूसरा हम काल का विभाजन करते हैं और इस काल विभाजन में पहला जो आता है उसको हम कहते हैं आदिकाल कहते हैं। पहला हमारा क्या होता है, आदिकाल आता है। यानी केवल और केवल मैं यूँ कहूँ कि ये नाम है आपका। अभी तो इसके भी सूक्ष्म विभाजन है और इसमें क्या-क्या पढ़ना है इसके बारे में भी हमारी चर्चा होगी, लेकिन आज हम महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करें कि ये आदिकाल है। नामकरण होगा, किसने किया, कौन-कौन किया, किसने वीरगाथा काल कहा, किसने आदि कहा, किसने बीज वपन काल कहा, किसने सिद्ध सामंत काल कहा, यानी तमाम बिंदुओं पर हमारी क्या होगी आपसे इस पर चर्चा होगी। दूसरा अगर मैं कहूं, यानी इस आदिकाल में अगर दूसरा मैं कहूं कि आ, भक्ति काल आएगा, तो थोड़ा सा आदिकाल को भी अगर हम देखें तो इसको अपभ्रंश काल में विभाजित किया गया, इसको सिद्ध साहित्य में विभाजित किया। यानी थोड़ा सा अगर हम इस पर सूक्ष्मता की तरफ जाएँ तो इसमें अपभ्रंश, अपभ्रंश साहित्य का इसमें समावेश हुआ है। किसका? अपभ्रंश का साहित्य का समावेश हुआ है। इसी में आपको अपभ्रंश साहित्य का, यानी इसी में आपको सिद्ध साहित्य मिलेगा, इसी में नाथ साहित्य मिलेगा, इसी में जैन साहित्य मिलेगा, इसी में लौकिक साहित्य मिलेगा, यानी इसी में सिद्ध साहित्य मिलेगा। क्या मिलेगा? सिद्ध साहित्य मिलेगा। इसी में नाथ साहित्य मिलेगा। नाथ साहित्य इस समय वर्तमान में जो आपके मुख्यमंत्री जी हैं योगी आदित्यनाथ जी, और नाथ परंपरा से आते हैं, यानी नाथ साहित्य की अवधारणा से ही इनका आगमन होता है, इसके बारे में भी हम जानेंगे। सिद्ध हो गया, नाथ हो गया, जैन साहित्य यहीं से मिलेगा और यहीं से लौकिक साहित्य मिलेगा। कौन सा? लौकिक साहित्य मिलेगा। तो इसको भी हम पढ़ने का प्रयास करेंगे, इसको भी हम जानने का प्रयास करेंगे। यानी लौकिक अवधारणाओं में या जो लौकिक साहित्य है इसमें बाद के परिवर्ती के, यानी बाद में जो लोग आए, जैसे मीर खुसरो विद्यापति आदि जो आए, चंद्रप्रताप आदि को हम लोग इसी में आपसे चर्चा करेंगे।
आइए, तीसरे बिंदु पर हम आते हैं। आदिकाल के बाद हम आपसे जो चर्चा करेंगे, वो भक्ति काल की अवधारणा आती है, आपको पता भी है। यानी हम किस पे? भक्ति काल पर बात करेंगे। और भक्ति काल में अगर बेसिकली देखेंगे, पहले तो भक्ति काल ही थी, उसके बाद बाद में इसका विभाजन हो जाता है, दो भागों में, निर्गुण और सगुण में विभाजन हो जाता है। यानी भक्ति काल को अगर हम कहेंगे तो इसका दो भाग में विभाजन होता है। कौन से? एक विभाजन होता है निर्गुण परंपरा, यानी निर्गुण में परंपरा विभाजन होता है, और एक सगुण में विभाजन होता है। यह मोटी मोटा जो विभाजन है, लेकिन अगर हम निर्गुण को भी विभाजन तो निर्गुण को विभाजन करें तो ज्ञानाश्रयी शाखा और आपको प्रेमाश्रयी शाखा मिलेगी। यानी इसको भी अगर हम विभाजित करके देखें तो यहाँ पर क्या मिलेगा? ज्ञानाश्रयी शाखा मिलेगी। ज्ञानाश्रयी शाखा यानी ज्ञान का आश्रय जो लिखे हैं, लिए हैं, तो ज्ञानाश्रयी शाखा यहाँ पर मिलेगी और क्या मिलेगा? प्रेमाश्रयी शाखा मिलेगा, यानी प्रेम का आश्रय लेने वाला, तो प्रेमाश्रयी शाखा यहाँ पर मिलेगा। तो निर्गुण की विचारधारा में ज्ञानाश्रयी शाखा और प्रेमाश्रयी शाखा पर चर्चा करेंगे। सगुण की जो विचारधारा है, इसमें हम राम भक्ति राम भक्ति को लेते हैं और कृष्ण भक्ति को लेते हैं। यानी हमारी जो बात होगी वो किस पर होगी? राम भक्ति पर होगी और पुनः जो है कृष्ण भक्ति पर होगी, कृष्ण भक्ति पर होगी। यहीं पर आपको तुलसीदास का भी चर्चा होगा और यहीं पर आपको मीरा का भी चर्चा होगा, यहीं पर आपको सूरदास का भी चर्चा होगा, यहीं पर अष्टाप के कवियों का चर्चा होगा। तमाम बिंदुओं को लेकर के हम इस पर आपसे बात करेंगे और चर्चा करेंगे। इसके अलावा अगर मैं देखूं तो भक्ति काल के बाद जो हमारी अवधारणा आती है, जो हमको पढ़ना होता है, वो तीन हो गया। चौथा जो पॉइंट है उसे हम कहते हैं रीतिकाल कहते हैं, रीतिकाल कहते हैं। और रीतिकाल को हम कितने भागों में, तीन भागों में बांट करके और तीन तीन भागों में विभाजित करके हम क्या करेंगे, इसका अध्ययन करेंगे। एक हमारा जो अध्ययन होगा वो रीतिबद्ध के रूप में होगा। एक हमारा क्या अध्ययन क्या होगा, किसमें होगा, वो होगा रीतिबद्ध के रूप में होगा, यानी रीतिबद्ध के रूप में होगा। एक हमारा जो अध्ययन होगा वो रीति रीति मुक्त के होगा, रीति मुक्त के रूप में होगा। और एक हमारा जो अध्ययन होगा वो रीति सिद्ध के रूप में होगा, रीति सिद्ध के रूप में होगा। यानी इन रूपों में हम क्या करेंगे, यहाँ पे चर्चा रीति काल के अंतर्गत हम करेंगे। तो ये हमारे रीति काल के रूप में चर्चा होगी। इसके अलावा ये तो तीन हमारे जो हो गए, यह कालों के रूप में विभाजन हुआ, बाकी हिंदी साहित्य का इतिहास हुआ, तीन ये काल हो गए। इसके अलावा यानी ये तीन जो चार चार पॉइंट हो गए, यानी तीन काल और एक हिंदी साहित्य, चार पॉइंट हो गए। चार पॉइंट के बाद अगर हम बात करें आपसे, जो हमारा पांचवा पॉइंट आएगा वह होगा आधुनिक काल होगा। यहां से आधुनिक काल की अवधारणा से, आधुनिक काल की अवधारणा से यहां से सर्वाधिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। सर्वाधिक क्वेश्चन आपको आधुनिक काल से ही पूछे जाते हैं और आधुनिक काल को हम भी क्या करते हैं, भिन्न भिन्न रूपों में विभाजित करते हैं। यानी आधुनिक काल का हमारा क्या होता है, विभाजन हो जाता है। तो आधुनिक काल का विभाजन किन किन रूपों में होता है, बेसिकली अगर हम देखेंगे तो आधुनिक काल का जो हमारा विभाजन हुआ वो विभाजन कौन कौन सा होता है। इसमें पहला जो विभाजन हो गया, हम बताएंगे यहां से गद्य की शुरुआत होती है, यहां से गद्य काल भी आएंगे, गद्य खंड भी आएगा, काव्य खंड भी चलेगा, ये तो हम चर्चा आपसे करेंगे। हम पहले आज थोड़ा सा सिलेबस पे चर्चा कर रहे हैं, इसलिए हम बहुत ज्यादा डीप नहीं जा रहे हैं। तो यहां से अगर अब आधुनिक काल को देखेंगे तो हमारा दो खंड स्टार्ट होता है, ठीक है। इस पे हम दो खंड स्टार्ट करते हैं। तो एक खंड हमारा जो स्टार्ट होता है, एक को कहते हैं, यानी हम पहला जो हमारा खंड स्टार्ट होता है इसे कहते हैं काव्य खंड, जो पहले से चला आ रहा है, काव्य खंड, ठीक है। और दूसरा जो होता है इसे कहते हैं हम गद्य खंड कहते हैं, काव्य खंड और दूसरा कहते हैं गद्य खंड कहते हैं। काव्य खंड मतलब होता है जो कविताओं से रिलेटेड हो, गद्य मतलब होता है जो जिसमें गद्यात्मक बातें लिखी जाती हैं। अभी मैं चर्चा आपसे करूंगा। तो पहले काव्य खंड को हम उठाते हैं, फिर गद्य खंड में देखेंगे कि गद्य खंड में क्या है और काव्य खंड में क्या है। तो पहला इसी को आधार बना करके हम पहला यानी आधुनिक काल के पहले सेशन पर जो हमारा क्या है, काव्य खंड है, क्या है, काव्य खंड है, इस पर हम आपसे चर्चा करेंगे। इन काव्य खंड में हमको क्या-क्या शामिल है, इन काव्य खंड में क्या-क्या शामिल है, तो इसी के अंतर्गत यानी इसी काव्य खंड के अंतर्गत क्या शामिल होते हैं, भारतेंदु युग आते हैं। यानी युगों के रूप में अगर देखेंगे तो यहीं पर क्या आ जाएंगे, भारतेंदु युग आ जाता है। और भारतेंदु युग के बाद ये जब युग भारतेंदु युग के बाद कौन सा होता है, द्विवेदी युग आता है। कौन सा, द्विवेदी युग आता है। मैं बार-बार कह रहा हूं आपसे कि यह केवल जो चर्चा है हमारी, वह चर्चा एक सामान्य चर्चा है आपके लिए कि आप ये जान जाएं कि यह यह है।
तो ये क्या द्विवेदी युग आएगा। द्विवेदी युग के बाद जो होते हैं द्विवेदी, भारतेंदु द्विवेदी, फिर क्या आएंगे? छायावाद आएगा। और छायावाद जब चला तो इसी के समानांतर, इसी के बराबर, इसी के पैरेलल क्या चले? इसी के समानांतर चला राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा चला। यानी दो धाराएं यहां से चली, एक को कहते हैं राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा, राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा, ठीक है प्यारे, राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा, और एक को क्या कहते हैं? हालावाद कहते हैं। क्या कहते हैं? हालावाद कहते हैं। यानी दो इसके साथ ही चल रही हैं, ए और बी के रूप में। इसके बाद छायावाद के बाद हम प्रगतिवाद पर आते हैं। किस पर आते हैं? प्रगतिवाद पर आते हैं। फिर हम प्रयोगवाद पर आते हैं, प्रयोगवाद पर आते हैं। यही प्रयोगवाद से ही आपको क्या मिलता है? तार सप्तक मिलता है। प्रयोगवाद के यानी प्रगतिवाद आता है, पुनः क्या आता है? प्रयोगवाद आता है, और इसके बाद पुनः हमारी नई कविता का आगमन हो जाता है, जो आपके सिलेबस में दिया है नई कविता, यानी यहीं तक आपके सिलेबस में दिया गया है। काव्य खंड की जो विचारधाराएं हैं वो काव्य खंड में यहीं तक आपका सिलेबस होते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि जो अब यहीं से आते हैं तो आपके प्रश्न होंगे, मैं एनालिसिस बाद में आपको करूंगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे वो सोचेंगे अरे सर ये तो आप जो है साठोत्तरी बताए नहीं, विमर्श बताए नहीं, आप जो है प्रपद्यवाद बताए नहीं, आप जो समकालीन बताए नहीं। वो थोड़ा सा थोड़ा सा वो भटक जाते हैं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी जो आपके जो सिलेबस है उस सिलेबस की मैं एनालिसिस कर रहा हूं। इसके बाद गद्य की अवधारणाओं से हमारे क्वेश्चन यहां पर आ जाते हैं, उसको हम यहां शामिल कर लेते हैं, लेकिन बेसिकली वो गद्य की अवधारणा में होते हैं। तो पहली चीज आप ये जानिए, काव्य खंड में आप जब भी उठा करके सिलेबस देखेंगे तो इस आधुनिक में आपको जो मैंने बताया ये दो खंड हैं, और इस आधुनिक के प्रथम खंड में, काव्य खंड में इतना ही शामिल है, इतना शामिल है, जिस पर बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपसे हमारी चर्चा होगी।
दूसरा हमारा जो है वो गद्य खंड है। दूसरा हमारा जो खंड होता है वो क्या है? गद्य खंड है। तो गद्य खंड में आइए, इसको देख लिया जाए। गद्य खंड में क्या क्या शामिल है इसको हम देख लेते हैं। तो दूसरा जो हमारा है पॉइंट है, आधुनिक काल का दूसरा गद्य खंड है। क्या है? गद्य खंड है। अब इस गद्य खंड में क्या क्या शामिल है इसको हम लोग देख लिया जाता है, जो आपसे प्रायः पूछा जाता है और आपसे यहाँ पर रखा गया है। गद्य खंड में आपको नाटक रखा गया है। नाटक गद्य खंड की विचारधाराओं में क्या है? नाटक है। ठीक है, यहीं पे आपको एकांकी मिलेगा, नाटक मिलेगा। यहीं पर क्या मिलेगा? आपको एकांकी मिल जाएगा। यहीं पर आपको कहानी मिल जाएगा। यहीं पर आपको उपन्यास मिल जाएगा। यानी यहीं पर क्या मिलेगा? कहानी मिल जाएगी। और यहीं पर आपको क्या मिल जाएगा? उपन्यास मिल जाएगा। क्या मिलेगा प्यारे? यहीं पर आपको उपन्यास मिल जाएगा। यहीं पर आपको निबंध मिल जाएगा। यहीं पर आपको क्या मिल जाएगा? निबंध मिल जाएगा। यहीं पर आपको आत्मकथा मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी? आत्मकथा मिल जाएगी। और यहीं पर आपको क्या मिल जाएगी? जीवनी मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी? यहीं पर आपको जीवनी मिल जाएगी। और यहीं पर आपको क्या मिल जाएगा? यहीं पर प्यारे आपको संस्मरण मिल जाएगा। यहीं पर आपको रेखा चित्र मिल जाएगा। यहीं पर आपको क्या मिलेगा? संस्मरण मिल जाएगा। और यहीं पे आपको रेखा चित्र मिल जाएगा। आदि आदि विधाएँ जो हैं यहीं पर आपको गद्य की अवधारणा में क्या होती हैं? मिल जाती हैं। किसमें मिलती हैं? ये गद्य खंड में मिलती हैं। किसमें प्यारे मिलती हैं? ये गद्य खंड में। ये भी आद आधुनिक काल का ही जो दो पार्ट है वह यहाँ से मिलता है। यानी कि हमने जो आपसे अभी चर्चा किया है वो चर्चा पांचवा नंबर पर जो आधुनिक काल, काव्यखंड और गद्य खंड की जो बात किया, उस काव्य खंड में क्या-क्या शामिल है और गद्य खंड में क्या-क्या आपके सिलेबस में शामिल है, उस पर भी मैंने आपसे क्या किया है, चर्चा किया। इसके अलावा हमारे पास जो शामिल होते हैं, यानी जो आपके सिलेबस में पांच आधुनिक काल, ये तो हमारा एक साहित्य की क्या हुई, अवधारणा हो जाती है।
अब साहित्य से हम निवृत्ति पा जाते हैं। अब हम किधर चलते हैं? काव्य शास्त्र पे चलते हैं। जो काव्य शास्त्र है, यानी हम छठे पॉइंट पर आते हैं। छठा पॉइंट हमारा क्या है? काव्य शास्त्र है। आप अगर उठा करके जब देखेंगे, जो सिलेबस दिया गया है, आप उठा करके मुझे लगता है पूरा यूट्यूब पर खंगाल लीजिएगा। संभवतः कोई इस प्रकार से आपको इस सिलेबस के बारे में डिस्कशन किया हो। दावा सब करते हैं, लेकिन संभवतः आप उठा करके मैं ये मेरा, आप मेरे कहना ये मत मानिएगा कि मैं ये कह रहा हूं, आप स्वयं सर्च कर लीजिएगा, ये देख लीजिएगा। दावा तो बड़े होते हैं, लेकिन कम से कम जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट आपको जानना चाहिए। कभी क्योंकि आपको जब सिलेबस उठाते हैं तो सिलेबस आपको समझ में नहीं आता है कि सिलेबस कहता क्या है, आखिर सिलेबस है क्या, ये तो हमको समझ में आना चाहिए। अगर ये समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं समझ में आया तो फिर गड़बड़ हो जाता और सिलेबस ही हम समझने में रह जाते हैं। तो इसलिए आप ये जानिए कि अगर ये काव्य शास्त्र है, काव्य शास्त्र में क्या शामिल है? काव्य शास्त्र में बेसिकली जो हमारे यहाँ शामिल होते हैं वो क्या शामिल होते हैं? इसी के अंतर्गत आपको क्या शामिल होता है? रस शामिल होता है। क्या रस शामिल होता है? इसी के अंतर्गत क्या शामिल होता है? छंद शामिल होता है। केवल मैं मुख्य मुख्य बिंदु लिख रहा हूं, अभी इसकी मैं व्याख्या नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं क्लास नहीं पढ़ा रहा हूं कि रस कितने प्रकार के होते हैं, कब आया, किसने लिखा, कैसे लिखा, क्या हुआ, ये सब नहीं। छंद कौन कौन से हैं, वार्णिक में, मुक्त में, या आपको मात्रिक में कौन कौन से हैं, तो ये सब चर्चाएं नहीं है। बस काव्य शास्त्र में आप ये जान लीजिए, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे छात्र होते हैं वो ये जानते ही नहीं है कि सर काव्य शास्त्र क्या होता है। बार बार ये बच्चा पूछता है कि सर काव्य शास्त्र, काव्य, और वो काव्य शास्त्र मतलब जानता ही नहीं है। ठीक है, ऐसा शास्त्र जो काव्य की अवधारणा पर आधारित हो, यानी उसी पर काव्य आधारित हो, वो काव्य शास्त्र होता है। इसी से काव्य यानी कविताओं की रचना इन्हीं से होती है। जब तक कविता में रस नहीं होगा, छंद नहीं होगा, अलंकार नहीं होगा, गुण नहीं होगा, दोष नहीं होगा, शब्द शक्ति नहीं होगी, तब तक हमको काव्य बनेगा ही नहीं। तो काव्य को काव्य बनने के लिए काव्य काव्य का शास्त्र जो होता है वो क्या होता है? यही है, ये काव्य का शास्त्र है। रस है, छंद है, अलंकार है। अलंकरोति अलंकार क्या है? अलंकार है, जो आपको जानना चाहिए। इसके अलावा क्या शामिल होते हैं? काव्य के गुण शामिल होते हैं, काव्य के दोष शामिल होते हैं, यानी इसी में काव्य गुण होते हैं।
काव्य गुण होते हैं, इसी में काव्य दोष होते हैं। काव्य क्या होते हैं? काव्य के दोष भी होते हैं। काव्य के गुण, काव्य के दोष इसी में आपको मिलते हैं। शब्द शक्ति मिलता है, यानी शब्द शक्ति की इसी में बात होती है, शब्द शक्ति की बात होगी। यानी इसी में जो है आपको अभिधा लक्षण व्यंजना की भी होगी। तो ये हमारे बेसिकली एक मोटे तौर पर हमारे क्या हो जाते हैं, एक काव्य शास्त्र हो जाते हैं, जिसके बारे में हमको जानकारी होना आवश्यक नहीं, अति आवश्यक है। जब तक हम इसको जान नहीं लेते तब तक हम अधूरे हैं, पूरे नहीं हैं। तो पूर्ण रूप से कम से कम इनके बारे में हमको क्या होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए। ये हो गया। चलिए, इसके अलावा हम, हमारे पास क्या होना चाहिए? चलिए, हमने काव्य शास्त्र जान लिया। अब इसके बाद क्या होना चाहिए? सातवें नंबर पर आ जाइए, सातवें नंबर पर आ जाइए। हमको आपके सिलेबस में एक जो दिया है वो भाषा विज्ञान दिया है। क्या दिया है? भाषा विज्ञान दिया है। भाषा विज्ञान आप यहीं पे समझ लीजिए, नाम से ही समझ लीजिए, क्योंकि मुझे लगता है ना कि बच्चे जो है, यानी जो भी छात्र हैं और जो भी छात्राएं हैं, वो आधा तो सिलेबस ही नहीं जानते हैं भाषा विज्ञान, क्योंकि क्लास में आता है कि सर जो है हम पढ़ा भी देते हैं, तभी भी उनको नहीं समझ में आता कि आ, ये काव्य शास्त्र पढ़ाए हैं कि क्या पढ़ाए हैं। बहुत सारा ऐसा होता है। और बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर अभी काव्य शास्त्र जो है, भाषा विज्ञान भाई वो पढ़ते हैं, उसके बारे में जानते हैं। भाई भाषा का विज्ञान है, और भाषा में क्या रहेगा, भाषा में बेसिकली क्या रहेगा, भाषा का विज्ञान क्या है, ये तो भाषा विज्ञान है। तो भाषा का विज्ञान क्या होगा, यानी जो विशेष ज्ञान क्या होगा, वो हिंदी की ध्वनियां होंगी। तो आपको इसमें क्या शामिल होगा, हिंदी की ध्वनियां लिखा रहता है, आपके सिलेबस में लिखा रहता है, हिंदी की ध्वनियां शामिल होंगी, यही तो शामिल होगा भाई। हिंदी की जो उपभाषाएं हैं वो शामिल होंगी, उपभाषाएं शामिल होंगी, उपभाषाएं, विभाषा शामिल, यानी विभाषाओं के बारे में बात होगी, उपभाषा और विभाषा, इसके बारे में लिखा रहता है। आपको बोलियों के बारे में लिखा रहता है, बोलियों के बारे में लिखा रहता है, बोलियाँ, इसके बारे में लिखा रहता है। इसी में आ, हिंदी शब्द संपदा के बारे में यानी शब्दों के बारे में लिखा रहता है, जो शब्द संपदा के रूप में आता है, शब्द संपदा के रूप में आता है। एक एक करके कंफ्यूजन नहीं होगा, एक एक करके सारा कुछ क्लियर होगा। अभी बहुत हो सकता है क्योंकि बहुत मैं व्याख्या नहीं कर रहा हूं, सिलेबस को पढ़ाने पर बहुत ज्यादा हमारी व्याख्या नहीं है। मेरा ये सिर्फ है कि आज आप सिलेबस जान लीजिए, मैं इसकी व्याख्या करूंगा, बताऊंगा, लिखाऊंगा, पढ़ाऊंगा, सब कुछ करूंगा। तो ये सातवां जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक क्या बना? वो टॉपिक बना हिंदी का भाषा विज्ञान, सातवां टॉपिक। चलिए, इसके अलावा भाषा विज्ञान के अलावा क्या आता है? भाषा विज्ञान के अलावा एक आता है हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण सात था, आठवां क्या है? हिंदी व्याकरण। ठीक है, अब हिंदी व्याकरण में क्या है? बेसिकली अगर देखिए तो हिंदी जो व्याकरण है उसमें जो मेंशन है, तो जो मेंशन है उतना ही केवल नहीं पढ़ना है, क्योंकि जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना वो केवल सिलेबस टू सिलेबस नहीं होते हैं, आउट ऑफ सिलेबस भी होते हैं और पूछे भी जाते हैं। सिलेबस में मेंशन नहीं है लेकिन फिर भी पूछा गया है। तो शिक्षक का यह दायित्व तो होना चाहिए कि उसको पढ़ाना क्या है, ये शिक्षक का दायित्व होना चाहिए कि उसको सब कुछ लिख करके, लेकिन हम चूंकि सिलेबस पर बात कर रहे हैं तो यहां हम सिलेबस की ही चर्चा करेंगे, लेकिन ये मत सोचिएगा कि मैं सिर्फ इतना ही पढ़ाऊंगा, व्याकरण के सारे टॉपिक में पढ़ाऊंगा। आज मैं सिर्फ जो सिलेबस में मेंशन है उस पर बात कर रहा हूं। यहां पर सिलेबस में आपके मेंशन क्या है? सिलेबस में जो मेंशन है वो लिंग मेंशन है, वचन मेंशन है, आपको कारक का वर्णन किया गया है, यानी लिंग, वचन, कारक का वर्णन है, उपसर्ग का वर्णन है, प्रत्यय का वर्णन है, जो इन्होंने लिखा है, उपसर्ग का वर्णन है, प्रत्यय का वर्णन है, ये इन्होंने क्या किया है, अपने सिलेबस में मेंशन किया है। जो पिछली बार एलटी का जो सिलेबस आया था उसमें ये मेंशन है। विलोम का है, पर्यायवाची का है, वर्तनी शुद्धिकरण का है, यानी विलोम का भी इन्होंने दिया है।
विलोम का, ठीक है, विलोम, पर्यायवाची, पर्यायवाची का है, वर्तनी शुद्धिकरण का है, वाक्य शुद्धिकरण का है, वाक्यांश के लिए एक शब्द का है, वाक्यांश के लिए एक शब्द का वर्णन किया गया है, एक शब्द का वर्णन किया गया है। यहीं पर समश्रुत भिन्नार्थक का वर्णन किया गया है। समश्रुत क्या है? भिन्नार्थक का वर्णन किया गया है। किसका? समश्रुत भिन्नार्थक का आपको यहीं पर वर्णन किया गया है। यहीं पर मुहावरा का वर्णन किया गया है। मुहावरा का किसका? मुहावरा का एवं मुहावरा एवं लोकोक्ति का वर्णन है। मुहावरा एवं लोकोक्ति आदि का वर्णन है। तो आप ये देखेंगे लोकोक्ति, लोकोक्ति, ठीक है, किसका? लोकोक्ति का वर्णन है, मुहावरा एवं लोकोक्ति का वर्णन है, आदि आदि अन्य ऐसे जो आपको वर्णन नहीं है, संज्ञा का वर्णन नहीं है लेकिन पूछा जाता है, सर्वनाम का वर्णन नहीं है पूछा जाता है, क्रिया का वर्णन नहीं है पूछा जाता है, विशेषण, काल, वाच, अव्यय, ये सब तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज, वर्णमाला सब सारी पूछे जाते हैं, सबको पढ़ाना पड़ता है। हम मेंशनिंग की बात नहीं करते, हम मेंशनिंग की आपने जो वर्णन है वो प्रश्न यहाँ से भी पूछे जाते हैं। तो ये नहीं है कि जो जो वर्णन है बस उतना ही पर, हमारा काम क्या है आपको सिलेक्शन करवाना। तो सिलेक्शन तो ये नहीं होगा कि बस टॉपिक टू टॉपिक हुआ, जहां जहां से आपको बन सकते हैं, जो बन सकते हैं वो पढ़ाने की जिम्मेदारी एक शिक्षक की होती है, उसको निर्वहन करना पड़ता है, तब जाकर के आप सिलेक्शन दे पाते हैं। तो ये सब सारी चीजें हम क्या करेंगे, हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हम सब कुछ, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, हर एक टॉपिक को अच्छे तरीके से गंभीरतापूर्वक विचार करते हुए हम क्या करेंगे, आपसे चर्चा करेंगे। यानी ये आठ टॉपिक तो रिलेटेड टू क्या हो गए, वो हिंदी से हो गए। जब हम हाई स्कूल में पढ़ाते हैं तो हमको एक संस्कृत परिचायिका भी पढ़ानी पड़ती है। केवल हाई जब हम पढ़ाते हैं तो ये नहीं केवल हिंदी ही पढ़ाते हैं, हमको संस्कृत भी पढ़ाना पड़ता है। तो आपको संस्कृत पढ़ाने का मतलब नहीं संस्कृत का विद्वान हो जाइए, लेकिन कुछ चीज तो आपको जाननी ही पड़ेगी। कुछ लोगों जो प्रसिद्ध हैं उनके बारे में तो हमको जानना ही पड़ेगा।
तो हमको जो है, आपको ये संस्कृत के बारे में भी बेसिक नॉलेज होना चाहिए। अगर ऐसा है तो समझिए ठीक है, नहीं है तो फिर करना पड़ेगा। नहीं है तो क्या करना पड़ेगा? आपको लेना पड़ेगा। अब संस्कृत वाला क्या हो जाएगा? आ जाइए, ये आठ हो गया, नौवें नंबर पाइए। नवा नंबर। नौवा नंबर जो है, इस संस्कृत से है। संस्कृत का है। यानी हमारा जो है, संस्कृत का रूप यहाँ चलता है, यानी संस्कृत में। तो संस्कृत में जो इसमें जो पार्ट शामिल किए गए हैं, वो बहुत सारे जो है हिंदी से रिलेटेड ही हैं। जो एक यहाँ भी पढ़ेंगे, वहाँ भी पढ़ेंगे, संधि समास यहाँ भी पढ़ेंगे, वहाँ भी पढ़ेंगे। तो वे आपको शामिल हैं। चूँकि सिलेबस पे हम बात कर रहे हैं तो इसलिए हमको लिखना ज़रूरी है। तो हमको यहाँ पर आपको कुछ रचनाकार मिल जाएँगे संस्कृत में। संस्कृत में क्या होगा? कुछ रचनाकार मिल जाएँगे। जैसे कौन मिलेगा? यहीं पर आपको कालिदास मिलेंगे, भवभूति मिलेंगे, कालिदास मिलेंगे। कौन से मिलेंगे? कालिदास। कालिदास सच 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 बतलाना, है? अज रोया तुम रोए थे, बाबा नागार्जुन, कालिदास। यहीं पे आपको मिलेंगे, यहीं पर भवभूत मिलेंगे। यहीं पर कौन? भवभूत भी आपको यहीं पर मिलेंगे। यहीं पर कौन मिलेंगे? भारवी जी मिलेंगे। कौन? महाकवि भारवी जी मिलेंगे। यहीं पर आपको भाष मिलेंगे, यहीं पर आपको माघ मिलेंगे, दंडी मिलेंगे। भारवी हो गए, यहीं पर भास मिलेंगे, यहीं पर माघ मिलेंगे, यहीं पर कौन सा मिलेंगे? दंडी जी आपको यहीं पर मिलेंगे, जिसके बारे में हमको जानना होगा। श्रीहर्ष के बारे में हमको जानना होगा, श्रीहर्ष के बारे में जानना होगा, हमको मम्मट के बारे में जानना होगा, हमको वाण के बारे में जानना होगा, यानी बाण भट्ट के बारे में जानना होगा, हमको राजशेखर के बारे में जानना होगा, राजशेखर के बारे में जानना होगा, हमको विश्वनाथ के बारे में जानना होगा, विश्वनाथ के बारे में, आदि आदि। अन्य जो प्रमुख हैं, उनके बारे में हम क्या करेंगे, जान लेंगे। तो ये इनके बारे में, यानी इनकी रचनाओं को लेकर के, इनके जन्म मृत्यु आदि को ये लेकर के आपसे पूछा जाता है। ऐसा होता है संस्कृत साहित्य की हिंदी में ही पूछा जाता है, संस्कृत में नहीं पूछा जाएगा, आपके ही क्वेश्चन में पूछा जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर संधि शामिल है। संस्कृत में ही क्या शामिल होते हैं? एक तो मान लीजिए ये हो गया, संस्कृत में ही क्या शामिल है? इसके अलावा संस्कृत में ही मैं यही नीचे लिख देता हूं, क्या शामिल है? संस्कृत में ही संधि शामिल है। अब चाहे संधि हिंदी में पढ़िए चाहे संस्कृत में पढ़िए, तीन ही होगी। स्वर संधि मिलेगी, व्यंजन संधि मिलेगी, विसर्ग संधि मिलेगी। यहां पर आपको स्वर संधि के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। ए, बी आपको व्यंजन संधि के बारे में और सी आपको विसर्ग संधि के बारे में, ठीक है, इसके बारे में हमारी चर्चा होगी। इसके अलावा हमको शब्द रूप के बारे में जानना होगा। किसके बारे में? शब्द रूप के, शब्द रूप के बारे में हमको जानना होगा। इसके अलावा हमको क्या जानना होगा? धातु रूप के बारे में जानना होगा। धातु रूप के बारे में हमको जानना होगा। शब्द रूप मतलब क्या होता है? जैसे राजा हुआ, नदी हुआ, बालक हुआ, सबका रूप चलता है, आदि आदि का रूप। जो धातु रूप होते हैं जैसे लट लकार, लिट लकार, लोट लकार, ये सब लकार के रूप में आ जाएंगे। यहां पर आपको कारक का भी प्रयोग मिलता है। कारक के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए, जिसे हिंदी में परसर्ग भी कहते हैं। और कुछ यहां पर अनुवाद रहेगा। अनुवाद के बारे में यहां पर, यानी जो इसमें क्या करेगा, हिंदी के शब्द दे दिए जाएंगे। यानी इसमें अनुवाद में क्या होता है कि आपको हिंदी का कोई एक लाइन दे दिया गया, उसका संस्कृत में, संस्कृत का दे दिया गया तो हिंदी में।
आपको ये अनुवाद भी पूछा जाता है। तो ये आपको पूरे सिलेबस को अगर एलटी के आप देखेंगे तो यही आपके नौ बिंदुओं में मैंने क्या किया है, समाहित करने का प्रयास किया है। मैं एक बार तेज़ी से आपको इसके पाठ्यक्रम के बारे में हम यहाँ पर मैं नौ पॉइंट में आपको व्याख्या करने का प्रयास किया है। हिंदी साहित्य का इतिहास ये मैंने बताया, आदिकाल के बारे में मैंने बताया, भक्तिकाल के बारे में बताया, निर्गुण और सगुण में ज्ञानाश्रय, प्रेमाश्रय, राम भक्ति, कृष्ण भक्ति का रीतिकाल में रीतिबद्ध रीति मुक्त रीति सिद्ध के बारे में हमने चर्चा किया। इसके अलावा आधुनिक काल को मैंने काव्य खंड और गद्य खंड में विभाजित किया। काव्य खंड की धारा में भारतेंदु द्विवेदी, छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, इसी में इसी के राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा, हालावाद, ये चलते रहते हैं, समानांतर रूप में चलते हैं। इसके अलावा गद्यखंड में नाटक, एकांकी, कहानी, उपन्यास, निबंध, आत्मकथा, जीवनी, संस्मरण, रेखा चित्र आदि पूछे जाते हैं। कौन पहला है, किसका है, कैसे है, सब सारी चीज़ें हमारी चर्चा होंगी, यानी इस पर हम आपसे चर्चा करेंगे। इसके अलावा काव्य शास्त्र के बारे में रस, छंद, अलंकार, काव्य गुण, काव्य गुण, शब्द शक्ति के बारे में हम बात करेंगे। अब्जा लक्षणा व्यंजना के बारे में बात करेंगे, यानी यहाँ पर भी हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा हमारी जो बात होगी वो भाषा विज्ञान के बारे में बात होगी। हिंदी की ध्वनियाँ, हिंदी की उपभाषाएँ, विभाषाएँ, बोलियाँ, शब्द संपदा आदि के बारे में, यानी भाषा विज्ञान के बारे में हमारी चर्चा होगी। हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हम लिंग वचन कारक काल यहाँ पर देखेंगे कारक, लिंग, उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम, पर्यायवाची, वर्तनी, वाक्य, वाक्यांश के लिए संस्कृत, भिन्नार्थक, शब्द, मुहावरा आदि के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। अच्छे तरीके से समझाने का आपको प्रयास करेंगे। इसके अलावा लास्ट में हम संस्कृत में इन कवियों के बारे में हम चर्चा करेंगे, यानी कालिदास, भवभूत, भारवी, भास, माघदंडी, श्रीहर्ष, मम्मट बाण, राजशेखर, विश्वनाथ आदि के बारे में हम चर्चा करेंगे। हम यहीं पर आपको संधि, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, यहाँ पर ही अगर हिंदी में चर्चा करेंगे तो हिंदी संस्कृत में, यानी हम यहाँ पर भी चर्चा करेंगे और हिंदी में भी चर्चा करेंगे। शब्द रूप के बारे में बात करेंगे, धातु रूप के बारे में बात करेंगे, कारक के बारे में और अनुवाद के बारे में बात करेंगे। अगर ये देखेंगे, ये सब मिला करके जो टोटल होगा, अभी तक जितना मैंने लिखा वह कितना 120 प्रश्न हो गए। कितना हो गया? वह 120 प्रश्न क्या हो गए आपको यहाँ से पूछा जाएगा। 120 प्रश्न जो आपको हिंदी से होगा पूछा जाएगा, प्लस 30 प्रश्न जो है वो किस किससे होता है? 30 जो क्वेश्चन होता है यह जीएस का होता है।
तो 120 प्रश्न जो है आपको इन इन टॉपिकों के अंतर्गत रह करके आपको जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ से आपको जानना है और तब जाकर के आपकी पूरी एक कंप्लीट तैयारी होगी और तब जाकर के हम एक सशक्त, अच्छे, ज्ञानी, नैतिकवान, चरित्रवान शिक्षक हैं। तो ये हमारा जो रहा आपका पूरे पाठ्यक्रम का एक विस्तृत विश्लेषण रहा, जिसको हमने आपको बताने का प्रयास किया कि ये सब सारी चीजें हमने क्या किया आपसे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा से निकलने वाली जो एलटी है, जो हाई स्कूल में जिसकी नियुक्ति होती है, यानी उस पे हमारी आपसे मैंने चर्चा किया, उसके पाठ्यक्रमों पर मैंने चर्चा किया। आशा करता हूं कि ये पाठ्यक्रम आपको पूरी तरीके से समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।